Hello everyone, today we'll study chapter number 5 of our history textbook What Books And Burials Tell Us. तो यहाँ पे जो है एक मैरी जो है वो स्कूल में थी, उसकी कहानी है। तो उसकी टीचर पूरी क्लास को लाइब्रेरी ले गई, ठीक है। तो जब मैरी फर्स्ट टाइम लाइब्रेरी गई तो उसने देखा ये लाइब्रेरी तो बहुत बड़ी है, मेरे क्लासरूम से भी बड़ी है। उसने देखा यहाँ पे तो बहुत सारी बुक्स हैं, तो वो एक कबर्ड की तरफ बढ़ी और उस कबर्ड को खोलने लगी। तो मैरी की जो टीचर थी उसने बोला कि क्या तुम्हें पता है मैरी कि ये जो बुक्स है ना, ये जो कबर्ड है, ये रिलीजियस बुक्स का कबर्ड है, यहाँ पे सब रिलीजियस बुक्स रखी हैं। तो रिलीजियस बुक्स क्या होती हैं? जो भी बुक्स आपकी रिलीजन से, आपके धर्म से कनेक्टेड होती हैं वो रिलीजियस बुक्स होती हैं। जैसे जो वेदास होते हैं वो हिंदुज़्म से कनेक्टेड हैं। अब देखिए वेद कितने प्रकार के होते हैं, फोर टाइप्स के होते हैं। सबसे पहला ऋग्वेद, दूसरा सामवेद, तीसरा यजुर्वेद और चौथा अथर्ववेद, ठीक है। और जो सबसे ओल्डेस्ट वेद है ना वो कौन सा है? ऋग्वेद। याद रखिएगा सबसे ओल्डेस्ट वेद है ऋग्वेद, और ये कंपोज किया गया था थ्री थाउजेंड फाइव ईयर्स अगो, ठीक है। The Rigveda includes more than a thousand hymns. Hymns वो होते हैं, मतलब जैसे आप एक गाने के रूप में ले लीजिए, उस चीज़ को हम हिम कहते हैं। और उन हिम्स को, ऋग्वेदा के जो हिम्स होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? सूक्ता और वेल सेड। वेल सेड जैसे कि हाँ क्या खूब कहा है, ठीक है। और ये जो हिम्स थे ना, ये भगवान, देवी देवताओं, उनकी तारीफ़ में लिखे जाते थे, ठीक है। और जब ऋग्वेदा लिखी गई थी तो तीन जो भगवान थे जो सबसे फेमस थे, सबसे इम्पोर्टेंट गॉड्स थे, सबसे पहले थी Agni. Agni is the god of fire. दूसरे थे Indra. Indra is the warrior god. Warrior कौन होता है? योद्धा, ठीक है। और सोमा, सोमा एक प्लांट है जिससे एक स्पेशल तरह की पीने की एक ड्रिंक बनती है, बहुत फ्रेगनेंस होती है उस ड्रिंक में, ठीक है। और ये हिम्स जो थे वो कंपोज कौन करते थे? जो ऋषि मुनि होते हैं उन्हें हम इंग्लिश में सेजेस भी कहते हैं, वो कंपोज करते थे। और इन्हें बच्चों को जो सीखना चाहते थे, कि जो लोग सीखना चाहते थे कि हमें भी ऋग्वेद सीखनी है कि उसमें क्या लिखा है, ठीक है, ये वो कौन सिखाता था? प्रीस्ट। और ये लिखी हुई नहीं होती थी, जैसे हमारे पास तो बुक्स हैं, ठीक है। ये जो ऋग्वेद में जो कॉम्पोजिशन है वो लिखी हुई नहीं है। जो सेजेस हैं, ऋषि हैं, जिन्होंने कंपोज करा, उन्हें वो, उन्होंने वो प्रीस्ट को सुनाई, ठीक है। प्रीस्ट ने उन्हें वर्ड बाय वर्ड इम्बाइब कर लिया, वर्ड बाय वर्ड याद कर लिया और उन्होंने वैसे ही अपने स्टूडेंट्स को वो याद कराई, ठीक है। और ये मोस्टली जो है कंपोज, कंपोज भी जो मेल्स ने ही करी थी, पढ़ाई भी मेल्स ने, ठीक है। बट ऐसा नहीं था कि सिर्फ मेल्स करते थे, वुमेन भी करती थी, बट मेल्स थोड़ी ज़्यादा कंपोजिशन और ज़्यादा लर्निंग में थे, ठीक है। Rigveda is an old और वैदिक संस्कृत। तो जो हम आज संस्कृत पढ़ते हैं ना, ये जो वैदिक संस्कृत है ये उस संस्कृत से बिल्कुल अलग थी, ठीक है। इसका मतलब सीरियसली अगर हम उस संस्कृत और इस संस्कृत को देखें तो वैदिक संस्कृत बहुत डिफ़िकल्ट और बहुत अलग थी।
Sanskrit and other languages. अब ये ना जो लैंग्वेजेस हैं उसे कॉम्पोजिशन में डिफाइड डिवाइड कर रहे हैं कि कौन सी लैंग्वेज कहाँ से आ, मतलब कहाँ से उत्पन्न हुई है, कहाँ से उसका ओरिजिन है, और ये कॉम्पोजिशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जो संस्कृत है ना, it belongs to a family of languages known as Indo European, ठीक है। इंडो यूरोपियन जो लैंग्वेजेस हैं संस्कृत उस फैमिली से बिलोंग करती है। और कौन कौन की कौन कौन सी लैंग्वेज उस फैमिली से बिलोंग करती हैं? आसाम, गुजराती, हिंदी, कश्मीरी, ठीक है, and Sindhi and many European languages. अब इंडो यूरोपियन का मतलब समझिए, इंडो मतलब इंडिया रीजन जो हो गया और यूरोपियन मतलब यूरोप का रीजन तो जो हो गया। तो इंडिया की कुछ लैंग्वेजेस जो कि हमने अभी बोली और यूरोप की लैंग्वेजेस जैसे आपकी फ्रेंच हुई, ठीक है, आपकी जर्मन हुई, ग्रीक हुई, इटालियन हुई, इंग्लिश हुई, स्पेनिश हुई, ये ये भी इंडो यूरोपियन फैमिली से ही बिलोंग करती हैं, ठीक है। और ऐसा क्यों है, हम इन्हें एक जैसा बिना प्रूफ के नहीं मान रहे हैं। देखिए यहाँ पे वर्ड्स लिखे हुए हैं, टेक the word मातृ, मातृ संस्कृत में माँ को मातृ कहते हैं, हिंदी में माँ कहते हैं और इंग्लिश में मदर कहते हैं। तो देखिए अम म का जो प्रोनाउंसिएशन है ये बिल्कुल सेम है, मिलता जुलता है, ठीक है। तो ये प्रूव करता है कि ये जो लैंग्वेजेस हैं ये एक ही डिसेंट की हैं। अब और तरह की लैंग्वेजेस भी हैं, जैसे हम ये सिर्फ इंडियन कॉन्टिनेंट के कंटेक्स्ट में बात कर रहे हैं, ठीक है। जो हमारी नॉर्थ ईस्ट की लैंग्वेज है असमीज़ को छोड़ के, असमीज़ जो है वो असम की लैंग्वेज है जो कि एक नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है, लेकिन वो यूरोपियन, इंडो यूरोपियन लैंग्वेजेस में आती है। उनसे छोड़ के जो नॉर्थ यूरोपियन जितनी भी आपकी स्टेट है ना, जितनी भी आपकी स्टेट हो गई, उनकी जो लैंग्वेजेस हैं वो तिब्बतो बर्मन फैमिली से बिलोंग करती हैं। और तिब्बतो बर्मन फैमिली से क्यों? क्योंकि आपने देखा होगा Tibet autonomous region of China जो है वो उस एरिया को बॉर्डर करता है और बर्मा म्यांमार जो है वो नीचे से उसे बॉर्डर करता है, इसलिए उन लैंग्वेजेस में सिमिलैरिटी है। और जो हमारी सदर्न इंडियन स्टेट हैं जैसे कि हमारी तमिलनाडु हुई, आंध्र प्रदेश हुई, कर्नाटका हुई, ठीक है, तो ये जो लैंग्वेजेस हैं ये द्रविडियन फैमिली से बिलोंग करती हैं। Dravidian family, Dravidian culture basically south Indian culture है, ठीक है। और जो सेंट्रल इंडिया की जो स्टेट है जैसे आपकी झारखंड हुई, ठीक है, ये लैंग्वेजेस कौन सी उससे बिलोंग करती हैं फैमिली से? ये करती हैं एस्ट्रो ऑस्ट्रो एशियाटिक फैमिली से, ठीक है। इंडिया जो कॉन्टिनेंट है वो एशिया मतलब एशिया कॉन्टिनेंट में ही आ, हमारा हमारी कंट्री है, ठीक है। India is a part of Asian continent, ठीक है। The books we use are written and printed. The Rigveda was recited and heard rather than read, क्योंकि ये लिखी हुई नहीं थी, ये अब अब से 200 साल पहले लिखी गई है, इतनी लेट, जबकि कंपोजिशन इसको कितने हज़ार साल पहले हो गया, ठीक है। <clears throat> Sorry, the historian study the Rigveda.
Historians like archaeologists find out about the past, but in addition to material remain, they examine the written sources as well. तो देखिए हिस्टोरियन और आर्कोलॉजिस्ट में एक छोटा सा डिफरेंस होता है कि जो रिटन सोर्सेज होते हैं ना, आर्कोलॉजिस्ट इस पर ज़्यादा रिलाई नहीं करते, ये एविडेंसेस, सीन एविडेंसेस पे ज़्यादा रिलाई करते हैं। बट हिस्टोरियंस जो होते हैं ना, ये जो रिटन टेक्स्ट होते हैं इन्हें भी एग्जामाइन करते हैं, ठीक है, इनके बारे में भी वो काफ़ी एक्सटेंसिवली स्टडी करते हैं। अब यहाँ पे अगले पेज पे हम पढ़ेंगे एक डायलॉग है जो कि एक बहुत बड़े सेज थे वासु विश्वामित्रा और दो नदियों के बीच में एक हाइपोथेटिकल, मतलब कि ये एक कन्वर्सेशन है, ठीक है, दैट वर वर्शिप्ड एज गॉडेसेस। ये रिवर्स जो है आपकी ब्यास और सतलज जो हैं ये देवियों के रूप में इन्हें मतलब माना जाता था, इन्हें वर्शिप करा जाता था। आप आज भी आपने देखा होगा लोग गंगा गंगा मैया कहते हैं इसी तरीके से, ठीक है। और ब्यास और सतलज जो हैं ये ये हमारे नॉर्थ वेस्ट इंडिया में ये रिवर्स हैं, ठीक है। तो और ये पहले यहाँ पे देख लीजिए, ये जो है ये एक मैन्यूस्क्रिप्ट है, ये ऋग्वेदा की मैन्यूस्क्रिप्ट है, a page from the manuscript of Rigveda, ठीक है। और ये कश्मीर में मिली थी, अब इसे प्रिजर्व कर रखा है एक लाइब्रेरी में जो पुणे महाराष्ट्र में, ठीक है। Vishwamitra and the rivers, Vishwamitra जो है रिवर्स से वो करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं कि आप पहाड़ों से नीचे आइए, जैसे कि दो हॉर्सेस, स्विफ्ट हॉर्सेस, मतलब तेज़ी से जैसे दो हॉर्सेस आते हैं इस तरीके से, जैसे कि दो बहुत सुंदर जो काउज होती हैं वो अपने काफ से को लिक करती हैं, आप ऐसे आइए, ठीक है। तो रिवर्स कहती हैं कि हम पानी से भरे हुए हैं, अगर हम एक बार हमने आना शुरू कर दिया तो हम बहुत तेज़ी से आएंगे, हम रुकेंगे नहीं, ठीक है। तो विश्व तो विश्वामित्र कहते हैं कि O sisters please listen to me, बहनों प्लीज़ मेरी बात सुनो कि हम, मैं वो सिंगर हूँ who has come from a distance with his chariot and carts, let your water not rise above above our axle so that we can cross safely. तो अपनी सेफ्टी के लिए वो ये कह रहे हैं कि आप नीचे तो आइए लेकिन इस इतनी फ्यूरियसली मत आइए कि हम जो हैं बह जाएं, ठीक है। तो रिवर्स कहती हैं ठीक है, हमने तुम्हारी जो रिक्वेस्ट है वो सुन ली है और तुम जो है नदी को सेफली क्रॉस कर लो, ठीक है। Historians point out that this hymn was composed in the area where these river flow. Historians का ये मानना है कि ये ये जो पूरा हिम्न है, ऐसा तो नहीं है ना कि रिवर्स ने बात करी थी, ठीक है, मतलब उनका ये मानना है कि ये जो हिम हिम्न है ये वहीं पे लिखे गए हैं जहाँ पे ये दोनों नदियाँ बहती हैं, ठीक है। लेकिन ये जो पूरे डायलॉग है ये ये बताता है कि काओ और हॉर्सेस को कितनी वैल्यू दी जाती थी उस टाइम में, ठीक है। अब ये देखिए जो ये लास्ट लास्ट लाइन है यहाँ पे जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है because it shows कि other river specially the Indus and its tributaries, Indus और उसकी ट्रिब्यूटरीज के नाम बताइए, इंडस और उनकी ट्रिब्यूटरीज हैं झेलम, चेनाब, रवि, ब्यास एंड सतलज, ठीक है, ये हमने पढ़ा था। जो इंडस और उसकी ट्रिब्यूटरीज हैं और जो सरस्वती are also named in the hymns. Saraswati river है, इन सब का नाम तो हिम्स में कई बार है, पर जो गंगा यमुना जो आज के टाइम में बहुत इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं उनका नाम बस एक बार है ऋग्वेदा में, ठीक है। ओके, ऋग्वेदा की उसमें, ठीक है, डायलॉग में। Cattle, horses and chariots. There are many prayers in Rigveda for cattle, children specially son and the horses. तो ये ये बता रहा है कि ऋग्वेदा में जो कैटल्स हैं ना और चिल्ड्रन स्पेशली जो बेटे होते थे उनके लिए बहुत सारी प्रेयर्स हैं, ठीक है। Horses were yoked to chariot that were used in battles which were fought to capture cattle. देखिए उस टाइम पे ना जब ऋग्वेदा कंपोज हुई थी तो उस टाइम पे बैटल्स जो है ना वो बहुत वैसे नहीं होते थे, मतलब कि ऐसे नहीं होते थे कि किसी को राजगद्दी चाहिए, राज सिंहासन चाहिए, जैसा कि थोड़े टाइम बाद होने लगा था। ऋग्वेदा के टाइम पे जो वॉर होते थे वो होते थे कैटल्स के लिए, ठीक है, गाय भैंसों के लिए या एग्रीकल्चर लैंड के लिए, ठीक है, क्योंकि उपज करनी होती थी, ठीक है। और जो वेल्थ मिलती थी, वेल्थ क्या होती थी, जो कैटल वगैरह मिलती थी, जो लैंड मिलता था ना, वो या तो लीडर्स रख लेते थे जो मिशन, जो मतलब वॉर को डायरेक्शन देते थे, ठीक है। थोड़ी सी जो प्रीस्ट, क्योंकि उस टाइम पे प्रीस्ट ब्राह्मण्स वगैरह थे, इनकी बहुत ही ज़्यादा वैल्यू थी, तो उन्हें दी जाती थी, और अगर उसमें भी बच जाती थी तो लोगों के बीच में वो बांट दी जाती थी। Some wealth was used for the performance of yajnas और sacrifices in which offerings were made into the fire. तो याजनास अगर कोई पूछ ले या एग्जाम में आ जाए that what were yajnas that were perform during the time when Rigveda was composed, तो yajnas were sacrifices in which offerings were made into the fire, ठीक है, हम ये लिख देंगे। और ये मतलब जब फायर में ऑफरिंग की जाती थी ना तो ये माना जाता था कि ये देवी देवताओं के लिए, भगवान को खुश करने के लिए। और ऑफरिंग्स कैसे, जैसे आपने देखा होगा कि घी डाल देना आग में, ठीक है, या फिर कुछ खाने के लिए डाल देना, आपने देखा होगा हवन सामग्री डलती है हवन जब होता है, तो उसी तरीके से, ठीक है। Men took part in these war, there were no regular army. थोड़े टाइम बाद जब अशोका वगैरह आए थे, अशोका भी काफ़ी लेट आए थे, जब आपकी नंद डायनेस्टी और हर्यंका डायनेस्टी आई थी, तो उस वक्त क्या हो गया था, बहुत बड़ी बड़ी आर्मी आने लगी थी। बट इस टाइम पे लोगों के पास बड़ी बड़ी आर्मी नहीं होती थी, क्योंकि उन्हें वॉर जो है वो फुल फ्लेजेड वॉर नहीं लड़ना होता था कि हमें कोई राज सिंहासन चाहिए क्या, हमें तो बस कैटल और लैंड चाहिए, ठीक है। But there were assemblies where people meet and discussed matter of war and peace. और वो लोग लीडर्स जो है ना वो अपने बीच में से ही चुनते थे, ऐसा नहीं होता था कि कोई क्लेम करता था, जो सबसे ज़्यादा स्किल्ड और ब्रेव होता था वो उसे अपना लीडर चुनते थे। Words to describe people, there are several ways to describe people. देखिए एक इंसान को डिस्क्राइब करने के बहुत तरीके होते हैं, जैसे आपको कि अच्छा वो क्लास टेंथ में वो जो है वो सबसे लंबी लंबी दीदी जो हैं, ठीक है, या आप उन्हें कहो वो जो दीदी जो साइंस में बहुत अच्छी हैं, या आपका क्लासमेट जो, अरे वो जो दो चोटी बनाती है। तो हम किसी को किसी भी तरीके से डिफ़ाइन कर सकते हैं, बहुत बहुत तरीके होते हैं डिफ़ाइन करने के, ठीक है।
There are two group who are described in terms of their work. The priest, sometimes called as Brahmin, who perform various rituals and the rajas. तो देखिए यहाँ पे दो लोगों को, अ, क्या कहते हैं एड्रेस करा जा रहा है, दो मतलब दो लोग जो in terms of their work, जैसे जो लीडर्स थे, जो राजा थे, और दूसरे दो जो ब्राह्मण्स, जो प्रीस्ट पंडित जो थे, ठीक है। These rajas were not like the ones you will be learning about later. देखिए जो लेटर वाले राजा हैं, जैसे आपके अशोका द ग्रेट हो गए या चंद्रगुप्त मौर्य हो गए, ठीक है, ये सब जो थे ये ऐसे राजा नहीं थे, ठीक है। इनके ये जो राजा थे इस वक्त ऋग्वेदा के कंपोजिशन के टाइम, इनकी बड़ी बड़ी कैपिटल सिटीज़ या आर्मी नहीं होती थी, ना ये लोगों से टैक्स कलेक्ट करते थे, और ना ही जो सक्सेशन होता था गवर्नमेंट का वो हेरिडिटरी होता था कि राजा का बेटा राजा बनेगा, जो सबसे ज़्यादा ब्रेव है और सबसे ज़्यादा स्किल्ड है वो राजा बनता था इस टाइम पे। Two words were use to describe people और the community as a whole. जो कम्युनिटी होती थी या जो लोग होते थे उनके लिए दो वर्ड यूज़ होते थे, पहला था जना और दूसरा था विश। जो वैश्य वर्ड है ना, जो मर्चेंट क्लास लोग होते हैं, जो वैश्य वर्ड है वो विश वर्ड से ही आता है। सेवरल विश और जना are mentioned by name, so we find reference to the Purujana और विश, ठीक है, पुरुजना और विश, भारत जना और विश एंड यदुजना और विश, ठीक है। Do you, uh, do any of these name sound familiar? आपको कुछ याद है, कुछ आपने पढ़ा होगा पिछली क्लास में, तो ये, ये पूछ रहे हैं, ठीक है। Sometimes the people who compose the hymns describe themselves as Aryas. तो जो लोग ये हिम्स कंपोज करते थे ना, वो अपने आप को डिस्क्राइब करते थे कि हम आर्याज हैं, और जो नहीं, जो कंपोज नहीं करते थे उनको दासाज या दास्यूज कहते थे, ठीक है। और दासा और दासियों को धीरे धीरे चल के जो है उन्हें स्लेव्स का दर्जा दे दिया गया, ठीक है, कि ये स्लेव्स होते हैं, उसका मीनिंग ये हो गया, ठीक है। और ये और आर्या जो थे, दास और आर्या जो थे, ये लैंग्वेज भी अलग-अलग बोलते थे, ठीक है, क्योंकि जो आर्याज होते थे वो हिम्स कंपोज करते थे, तो, तो बेसिकली वो आपकी ये जो वैदिक संस्कृत वगैरह है वो बोलते होंगे, ठीक है। और ये जो दास होते थे ना, ये इन लोगों की बहुत बुरी कंडीशन थी। ये जो ये लोग कहते थे, आर्यास कहते थे, ये वही करते थे। और इन लोगों को मतलब वॉर्स में जब भी लड़ाइयाँ वगैरह होती थी तो जो जीतता था वो ले जाता था, बहुत ही इल कंडीशन थी, ठीक है। Slaves slaves of women and men who were often captured in war, they were treated as property of their owners who could make them do whatever they wanted. While the Rigveda was composed in the north west of the subcontinent. अब हमारा नॉर्थ वेस्ट कहाँ है? जो हमारा आज का पाकिस्तान या जो हमारा पंजाब एरिया है वो है इंडिया का नॉर्थ वेस्ट। तो ऋग्वेदा अगर क्वेश्चन आ जाए, फिल इन द ब्लैंक्स आ जाए, Rigveda was composed in which part of the country? It was composed in north west of the subcontinent, ठीक है। तो सब कॉन्टिनेंट का मतलब है कि Pakistan is also included, I already told you, right.
Silent sentinels, the story of megalith. अब पिछले चैप्टर में अपने माइक्रोलिथ पढ़े थे। माइक्रोलिथ क्या होते हैं? छोटे छोटे टूल्स। माइक्रो का मतलब होता है छोटा और मेगा का मतलब होता है बड़ा, ये हर चीज़ में अप्लाई होता है, ठीक है। तो जो मेगालिथ थे ना, they literally means very big big stones and they were very carefully arranged by people and were used to mask mark burial sites. Burial sites क्या क्या होती हैं? जब किसी की डेथ हो जाती है ना तो उसे ज़मीन में बरी करके ऊपर से जो है ये बड़े बड़े बोल्डर्स, बड़े बड़े अपने ये मेगालिथ स्टोन रख देते थे, ठीक है। तो the practice of erecting megalith began about three thousand years ago and it was prevalent throughout the Deccan. Deccan मतलब हो गया आपके सेंट्रल एरिया इंडिया से थोड़ा सा नीचे, ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड में, and was prevalent throughout the Deccan. South India मतलब और नीचे, and in the north east, north east जो आपकी असम, त्रिपुरा, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश स्टेट हो गई, एंड कश्मीर, कश्मीर बिल्कुल नदर्न इंडिया का जो हिस्सा हो गया, ठीक है, सबसे ऊपर। देखिए ये जो है ये है मेगालिथ, ठीक है, ये है मेगालिथ। आप देख रहे हैं कितने बड़े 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 आपके वो रखे हुए हैं, पत्थर रखे हुए हैं, ठीक है। While some megalith can be seen on the surface, other megalith burial are often underground. Sometimes archaeologists find a circle stone boulder or a la- single large stone standing on the ground. अभी इसमें क्या है, इसमें तो बड़े बड़े पत्थर रखे हैं। कई बार क्या होता था, एक बहुत बड़ा पत्थर रखा हुआ होता था बरियल साइट के ऊपर, ठीक है। All these burial have some common feature. अब इन बरियल साइट बरियल्स में ना एक कोई थो मतलब कुछ कॉमन फीचर्स थे, जैसे generally the dead were buried with distinctive pots. अलग तरीके के पॉट जो है उनके साथ उन्हें दबाया जाता था, which were called black and red ware. तो अगर क्वेश्चन आए कि आ, आ, ये बरियल साइट्स पे किस तरीके के पॉट्स के साथ दबाया जाता था, तो we can we'll say black and red ware. Also found are tools and weapons of iron and sometimes skeleton of horse, horse equipment and ornament of stone and gold. मतलब कि ये सब चीज़ें जो हैं ये बरियल साइट में बॉडीज़ के साथ, बॉडी जहाँ पे आपकी होती थी वहीं पे ये सब चीज़ें पाई जाती थी, जैसे कि डिस्टिंक्टिव पॉट हुआ, टूल्स हुए, वेपन्स ऑफ आयरन हुए, ठीक है, स्केलेटन ऑफ हॉर्स, ये सब। Okay, finding about social differences. तो देखिए अब हमें ये कैसे पता चलता है सोशल डिफरेंसेस का मतलब कि मतलब कि सब लोगों को, जैसे ट्राइब्स में हमने पढ़ा था कि कोई अमीर गरीब नहीं होता, लेकिन इस केस में क्या है कि कुछ कुछ जो आपकी बरियल वो है ना, जो बरियल साइट्स हैं उसमें जो बॉडी बरीड है उसके साथ कुछ कुछ के साथ तो बहुत ही ज़्यादा चीज़ें मिली हुई हैं, ठीक है, जैसे कि ऑर्नामेंट्स मिले हैं, गोल्ड की बीड्स मिली हैं, कॉपर बैंगल, और कुछ स्केलेटन के साथ सिर्फ एक दो पॉट हैं वो मिले हैं। तो इसका मतलब ये है कि जिनके साथ बहुत सारा सामान मिला था वो बेसिकली वो रिच लोग होंगे, ठीक है, और जिनके साथ कम मिला है वो थोड़े गरीब लोग होंगे। तो सोशल डिफरेंसेस थे, ठीक है। Were some burial spot meant for certain families. अब देखिए एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट है, वो ये आता है कि कुछ मेगालिथ है ना, उनके नीचे एक से ज़्यादा बॉडी की स्केलेटन मिली है। इसका मतलब ये होता था कि ये हो सकता है कि वो लोग इतने बड़े-बड़े पत्थर इसलिए रखते हों कि अगर उनकी फैमिली से आगे किसी की डेथ हुई तो वो उसको भी उसी जगह ला के बरी करेंगे जहाँ उन्होंने अपने एंसेस्टर्स को करा है, ठीक है, क्योंकि कई-कई जगह पे एक से ज़्यादा, दो से ज़्यादा स्केलेटन मिले हैं, ठीक है। A special burial site at Inamgaon. अब इनामगांव जो है एक साइट थी, हमने चैप्टर नंबर टू में वो जो वो पढ़ा था मैप, आप एक बार उसे जाके देखिएगा। महाराष्ट्र स्टेट है हमारी, वहाँ पे है Inamgaon and it is a site on the river Ghod. Ghod tributary है भीमा की। ट्रिब्यूटरीज मैंने बताया था small river that merge into the big river to drain off, ठीक है। It was occupied between 3600 and 2700 years ago. Here, adults were generally buried in the ground, laid out straight with the head towards the north. ठीक है, बिल्कुल सीधा बरी किया जाता था और जो हेड था उसकी डायरेक्शन नॉर्थ की तरफ होती थी, मतलब हेड की डायरेक्शन होती होगी कश्मीर की तरफ, ठीक है, मतलब नॉर्थ की तरफ, ऐसा नहीं कि बॉडी इतनी आगे जा रही है, नॉर्थ तक जा रही है। और कभी-कभी तो ऐसा होता था कि जो बरियल होते थे ना वो घर के अंदर ही होते थे, मतलब घर के अंदर ही लोगों को जो है वो बरी कर दिया जाता था और उनके साथ पॉट्स में खाना और पानी जो है वो उनके साथ बरी कर दिया जाता था। एक केस तो ऐसा है कि फाइव रूम्ड हाउस है, सबसे बड़ा हाउस है वो वहाँ जो मिला है, one of the largest house है। उस घर के कोर्ट यार्ड में बीचों बीच जो है वो एक बॉडी जो है वो मिली है, वो उसमें बरी करी हुई थी, ठीक है। What skeletal studies tell us, अब ये हमें बता रहे हैं कि स्केलेटल ढांचों की स्टडी हमें क्या पढ़ाती है। It is easy to make out skeleton of a child from its small size. देखिए अब बड़ा एक बड़े की स्केलेटल है, छोटे की स्केलेटल है, ये तो आप उसके साइज़ से पता लगा सकते हैं कितनी बड़ी है कितनी छोटी है, ठीक है। लेकिन क्या हमें फुल ग्रोन एक वुमेन और मेन की बॉडी डिफरेंस बता सकते हैं कि ये जो स्केलेटल है ये मेल की है फीमेल की है? देखिए ये हम कैसे पता लगाते हैं, जो फीमेल्स होती है ना उनका जो पेल्विक जो हिप एरिया होता है, कमर से नीचे का जो एरिया होता है वो थोड़ा एनलार्ज्ड होता है, ठीक है, मेल्स के मुकाबले। तो जहाँ पे ये चीज़ जो हिप रीजन होता है वो थोड़ा एनलार्ज होता है, वो जो स्केलेटन होता है वो फीमेल्स का माना जाता है और जो नहीं होता है वो मेल्स का माना जाता है, ठीक है। अब एक तरीका ये भी था कि जिन जिन बॉडीज़ के साथ ऑर्नामेंट्स हैं वो ये मान लिए जाते थे कि ये वुमेन के होंगे, बट बाद में पता चला कि नहीं, उस टाइम पे तो मेल्स भी ऑर्नामेंट पहनते थे, तो इस वजह से ये कंसेप्ट जो है ये इतना सक्सेसफुल नहीं हुआ। और दूसरा कंसेप्ट जो मैंने अभी ये बताया था आपको पेल्विक वाला, वो ज़्यादा वो ज़्यादा माना जाता है, ठीक है। अब 2000 साल पहले एक फेमस फिजिशियन थे जिनका नाम था चरक, ठीक है। He wrote a book on medicine known as Charak Samhita. उन्होंने एक बुक लिखी थी मेडिसिन पे, उसका नाम था चरक संहिता। और उन्होंने total number of bones body में बताई थी 360, जो कि जितनी हम मानते हैं उससे कई गुना ज़्यादा हैं, ठीक है, जो मॉडर्न एनाटॉमी में मानी जाती हैं उससे कई गुना ज़्यादा हैं। तो फिर बाद में ये हमें आ, मतलब मेडिकल साइंस में रियलाइज़ हुआ कि उन्होंने जो जॉइंट्स वगैरह हैं ना, जॉइंट्स, टीथ और कार्टिलेज, इन सबको भी गिना है, ठीक है। इस वजह से उन्होंने 360 बोन्स बताई हैं। ऑक्यूपेशंस एट इनामगांव, मतलब कि वहाँ पे लोगों के ऑक्यूपेशन क्या क्या थे। तो आर्कोलॉजिस्ट को वहाँ पे प्रोबेबली हर तरह की जो उस वक्त ग्रेन्स थी वो मिली हैं, ठीक है। Wheat, barley, rice, pulses, millet, peas and sesame, bones of a number of animals, many bearing cut marks. Cut marks मतलब कटे हुए के निशान मिले हैं, जिसका मतलब ये है कि हो सकता है उन्हें फूड फूड के लिए मारा जाता हो, वो भी मिले हैं, ठीक है। और buffalo, cattle, goat, sheep, dog, horse, ass, pig, sambar, spotted deer, black buck, antelope, hare and mongoose, besides birds, crocodile, turtle, crab and fish, ये सब मिले हैं। There is evidence that fruit such as ber, amla, jamun, dates and a variety of berries were collected, ठीक है। अब ये जो है ये एक स्टोरी है, ये चाइना की है, ठीक है। अब क्या होता था चाइना में, क्या होता था, ये आप राइट हैंड साइड पे देख रहे हैं, ये बोन्स के ऊपर लिखा हुआ है, और जो बोन्स के ऊपर लिखा हुआ होता है उसे हम कहते हैं ओरेकल बोन्स, ठीक है। तो ये बोन्स जो है फ्यूचर प्रिडिक्ट करने के काम आती थी। कैसे? जैसे एक बोन ली, उस पर लिख दिया, ठीक है। उसके बाद क्या होता था, जो फॉर्च्यून टेलर होता था, एक तरीके से जो ज्योतिषी होता था, वो उस हड्डी को आग में डाल देता था, ठीक है। हड्डी क्रैक होती थी, ठीक है। उसके बाद वो जो फॉर्च्यून टेलर होता था वो उसे पढ़ता था और वो बताता था कि अब भविष्य क्या होगा, ठीक है। और जैसे ज्योतिष गलती करते ही हैं, कुछ गलत बता ही देते हैं, अब फ्यूचर तो किसी को भी नहीं पता होता ना, तो गलती उनसे भी होती थी। और मोस्टली जो थे ये फॉर्च्यून टेलर और ये सब इन चीज़ों में अब मोस्टली जो किंग्स होते थे वो जाते थे, ठीक है। वो पता लगवाते थे कि अच्छा मैं वॉर जीतूंगा या नहीं, या फिर जो फसल लगाई है वो अच्छी होगी या नहीं, ठीक है, फ्यूचर प्रिडिक्ट करने के लिए। और ये जो किंग होते थे ना, जैसे हमारे जो ऋग्वेद के टाइम के, इस टाइम के जो हमारे किंग होते थे वो बहुत सिंपल होते थे ना, वो बड़े बड़े पैलेसेस में रहते थे, ठीक है, बहुत सिंपल। लेकिन जो चाइना के जो किंग होते थे वो सिटीज़ में रहते थे और उन पर बहुत बहुत धन दौलत होती थी, और बहुत बड़े बड़े वेसल्स होते थे। हालांकि उन्हें आयरन का यूज़ नहीं पता था, चाइना में आयरन का यूज़ नहीं पता था अब तक, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा चैप्टर ख़त्म होता है। We'll meet in the next one. Thank you.